Hello friends, myself S K Sharma, आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding और C लैंग्वेज में मैं आपको आज करा रहा हूँ program number 14, a menu driven program for calculating area of an equilateral triangle, isosceles triangle और Scalene Triangle. यानी तीन तरह के ट्रायंगल होते हैं, तीनों में से किसी भी एक का हमें एरिया कैलकुलेट करके दिखाना है, वो भी menu driven program की हेल्प से। आप जानती हैं कि menu driven program switch case की हेल्प से बनते हैं, तो इस प्रोग्राम में हम स्विच केस यूज़ करेंगे। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, क्योंकि आगे और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आने वाली हैं, उन सब की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए प्रोग्राम को शुरू करते हैं। पहले प्रोग्राम को तरीके से समझ लेते हैं करना क्या है। Write a menu driven program to find the area of an equilateral triangle, isosceles और scalene triangle as per the user's choice. यानी यूज़र अपनी चॉइस बताएगा, हम इस प्रोग्राम में क्या करने वाले हैं, यूज़र से वन, टू या थ्री इनपुट कराएंगे। अगर यूज़र वन देता है तो Equilateral Triangle का फॉर्मूला लगाएंगे, टू के लिए Isosceles और थ्री के लिए Scalene का। यहाँ आपके हिंट के लिए मैंने फॉर्मूलाज लिख दिए हैं। Equilateral में under root three upon four S square होता है, जहाँ एस ट्रायंगल की साइड होती है, तीनों साइड इसमें सेम होती हैं। Isosceles में one upon four B four A square minus B square whole square root, तो यहाँ ए इक्वल साइड्स हैं और बी बेस होता है, और जहाँ तीनों साइड अलग-अलग होती हैं वहाँ हमें एम एन पी तीनों साइड इनपुट करानी होंगी। पहले हम एस कैलकुलेट करते हैं सेमी सर्किल, और उसके बाद इस फॉर्मूले की हेल्प से हम एरिया निकालते हैं। तो चलिए प्रोग्राम को देखते हैं। ये स्क्रीन पर प्रोग्राम आ गया है। आ, पूरा प्रोग्राम स्क्रीन पर दिखाने की वजह से मैंने इसे थोड़ा सा कंजस्टेड करके दिखाया हुआ है। चलिए इस प्रोग्राम को मैं टर्बो सी में लेके चलता हूँ, वहाँ समझने में आसानी हो जाएगी। ये प्रोग्राम मैंने ऑलरेडी टाइप किया हुआ है, ये प्रोग्राम ओपन हो गया। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले S T D I O dot H header file ली है हमने प्रिंट एफ और स्कैन एफ के लिए, math dot H square root calculate करने के लिए S Q R T function हम यहाँ पर यूज़ करेंगे, उसकी ये हेडर फाइल है। हमने सी एच इंट टाइप का वेरिएबल लिया है क्योंकि हमें यूज़र से चॉइस लेनी है वन, टू या थ्री, तो उसके लिए इंट वेरिएबल ले लिया। इसके अलावा हमने कुछ फ्लॉट वेरिएबल लिए हैं जिनमें साइड वगैरह हम इनपुट करेंगे, एरिया कैलकुलेट करेंगे और डिस्प्ले करेंगे। फिर सबसे पहले स्क्रीन पर हमें मेन्यू शो करना है क्योंकि menu driven program बनाना है। तो मैंने यहाँ पर कुछ प्रिंट एफ लिए हैं। इस तरह का प्रोग्राम मैंने, अ, प्रोग्राम नंबर थर्टीन में भी बताया था, अ, अगर नहीं देखा है आप उसे देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो यहाँ पर मैंने मेन्यू और चार इक्वल सिंबल लिए हैं जो ठीक इसके नीचे डिस्प्ले होंगे। थोड़ा सा स्लैश एन और स्लैश टी की हेल्प से मैंने इसे, अ, फॉर्मेट किया हुआ है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर मेन्यू शो किया one area of an equilateral, two area of isosceles, ऐसे ही थ्री फॉर स्केलन, और फिर एंटर चॉइस वन टू थ्री।
सी एच में हमने चॉइस ले ली। सबसे पहले इस प्रिंट एफ का क्या आउटपुट आएगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कंट्रोल एफ नाइन मैंने किया तो देखिए ये आउटपुट आ रहा है। कैसे आ रहा है एक बार समझ लेते हैं। मैंने स्टार्टिंग में स्लैश टी स्लैश टी दो बार स्लैश टी लिया है तो दो टैब का गैप यहाँ आ रहा है, फिर मेन्यू वर्ड प्रिंट हो रहा है, then slash N cursor menu से आगे अगली लाइन में आ जाएगा, फिर से दो बार टैब यानी कर्सर ठीक एम के नीचे आ जाएगा, जहाँ पर ये चार इक्वल सिंबल प्रिंट हो जाएंगे। फिर मैंने स्लैश एन लिया ताकि कर्सर नेक्स्ट लाइन में चला जाए। फिर मैंने यहाँ इस प्रिंट एफ में भी स्लैश एन लिया है वन, तो यहाँ पे फिर से एक लाइन का गैप आ जाएगा और अगली लाइन में पहुँच जाएगा। One area of equilateral triangle print होगा। बाकी प्रिंट एफ तो आपको समझ में आ ही रहे होंगे। यहाँ पर जो भी हम चॉइस देंगे उसके अकॉर्डिंग प्रोग्राम चलेगा। सपोज करो मैंने गलती से सिक्स ले लिया तो यहाँ पर इनवैलिड चॉइस आ रहा है। वन टू या थ्री देंगे तो उसके अकॉर्डिंग एरिया कैलकुलेट होगा। तो चलिए वन टू थ्री को समझ लेते हैं। चॉइस जैसे कि हमने सी एच वेरिएबल में ली तो इसी को एक्सप्रेशन बना दी हमने स्विच स्टेटमेंट की। स्विच में हमने सी एच ले लिया। अगर सी एच की वैल्यू वन यूज़र ने दी होगी तो केस वन से मैचिंग हो जाएगी। तो यहाँ पे आएंगे, वन का मतलब है यूज़र Equilateral ट्राइंगल का एरिया कैलकुलेट करना चाह रहा है। तो Equilateral के लिए हमें साइड की ज़रूरत पड़ती है, enter the side of an equilateral triangle. तो हमने एस नाम के वेरिएबल में साइड इनपुट की, फिर हमने फॉर्मूला लगा दिया। फॉर्मूला भी मैंने आपको शो किया था, under root three S square upon four. तो अंडर रूट थ्री के लिए S Q R T function use कर लिया है, इससे स्क्वायर रूट आ जाएगा, मल्टीप्लाई हो गया एस स्क्वायर और डिवाइड बाई फोर। तो इस तरह से एरिया कैलकुलेट हो जाएगा और वो हमने यहाँ पर प्रिंट कर दिया। देन ब्रेक, मैंने आपको बताया था हर केस में हम ब्रेक लेते हैं। ऐसे ही केस टू, केस टू का मतलब है Isosceles ट्राइंगल। इसके लिए हमें एक तो कॉमन साइड और बेस दो चीज़ें इनपुट करनी होती हैं। कॉमन साइड हमने ए में ले ली और बी वेरिएबल में हमने बेस ले लिया और ये फॉर्मूला लगा दिया B upon four multiply four A square minus B square whole square root. तो एस क्यू आर टी के अंदर हमने ये लिया है, तो पहले फोर ए स्क्वायर कैलकुलेट होगा, फिर बी स्क्वायर कैलकुलेट होगा, फिर माइनस होगा, फिर जो वैल्यू आएगी उसके ऊपर S Q R T function execute होगा। तो इस तरह से बाकी जो डिवाइड और मल्टीप्लाई बाहर हैं वो चलेंगे और फिर असाइनमेंट चलेगा, एरिया आ जाएगा और यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। केस थ्री, यहाँ Scalene Triangle है। Scalene Triangle में तीनों ही साइड अलग अलग होती हैं, तो इसलिए हमने एक मैसेज प्रॉम्प्ट किया, enter all three sides of scalene triangle. इसके अंदर स्कैन एफ, एक ही स्कैन एफ में हमने तीनों को इनपुट कर लिया है। पहले हम इसमें M plus N plus P upon two करेंगे, एस निकालेंगे, फिर इस एस को हम यहाँ आगे यूज़ करेंगे। Again S Q R T function के इस ब्रेसिस में जो कि यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर जाकर ये क्लोज हो रहा है, इसके बीच में हमने S multiply S minus M, S minus N, S minus P, ये सब चीज़ें ले ली हैं। तो पहले अंदर का कैलकुलेट होगा और जो फाइनल वैल्यू आएगी उसका स्क्वायर रूट कैलकुलेट हो जाएगा और वैल्यू एरिया में आ जाएगी। फिर इस एरिया को प्रिंट कर देंगे, ब्रेक आएगा और डिफ़ॉल्ट में ले लेंगे इनवैलिड चॉइस। तो यहाँ पर ये स्विच केस क्लोज हो गया, देन ये मेन फंक्शन क्लोज हो गया। तो चलिए अलग अलग केस के लिए रन करके देख लेते हैं। सपोज करो हमने वन दिया, enter side of an equilateral triangle, suppose हमने फाइव दी साइड, तो देखिए एरिया आ रहा है टेन पॉइंट एट टू।
इसी तरह से अगर हम ऑप्शन टू लेते हैं, area of an isosceles triangle, सबसे पहले कॉमन साइड देते हैं, जैसे कि कॉमन साइड मान लिया इसमें थ्री है और बेस यहाँ पर सिक्स है, तो उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो गया आ रहा है, लेकिन जीरो आ रहा है। असल में Isosceles में क्या होता है, जो कॉमन साइड है वो सिक्स लेंगे और बेस हम सपोज करो, हम्म, ये रॉन्ग चॉइस हो गई, दोबारा से रन करते हैं। पहले हमने ऑप्शन ले लिया, सपोज सिक्स लिया और थ्री लिया, तो उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट हो गया आ रहा है। जो कॉमन साइड है वो सिक्स हो गई, कॉमन नहीं सॉरी दो साइड जो इक्वल होती हैं वो सिक्स हो गई, और जो बेस है वो सपोज हमने थ्री लिया है, तो उस हिसाब से कैलकुलेट होके आ रहा है। और केस थ्री तीनों साइड अलग अलग देनी है, सपोज हमने थ्री फोर फाइव दिया तो उसके हिसाब से एरिया कैलकुलेट होके आ रहा है। तो आप समझ गए होंगे इस प्रोग्राम में हम तीनों ही तरह के ट्राइंगल का एरिया कैलकुलेट कर रहे हैं, तीनों के अलग अलग फार्मूला होते हैं। स्विच केस की हेल्प से हमने इसे बनाया है। menu driven program हो गया क्योंकि यहाँ मेन्यू आ रहा है और यूज़र चॉइस भी यहाँ हो रही है क्योंकि यूज़र अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग किसी एक पर्टिकुलर ट्राइंगल का एरिया एक बारी में कैलकुलेट कर रहा है। तो इस तरह के प्रोग्राम एग्जाम में अक्सर आते हैं, बोर्ड एग्जाम में भी आते हैं, यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी आते हैं। तो ये सिंपल सा प्रोग्राम था using switch case statement. I hope आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए और वीडियोस को लगातार देखते रहें। आगे मैं और भी इंटरेस्टिंग प्रोग्राम बनाता रहूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.